दोस्तों, हिंदी सिनेमा के लिविंग लेजेंड जावेद अख्तर साहब के बेटे फरहान अख्तर की कंपनी है एक्सेल मूवीज़, फिल्में वेब सीरीज़ वगैरह बनाती है। इस पर एक नया अनाउंसमेंट वीडियो रिलीज हुआ फिल्म mirzapur का, जो वेब सीरीज जिसके तीन सीज़न आ चुके हैं अमेजन प्राइम वीडियो पर, उसका अब फिल्म एडाप्टेशन आने वाला है। बहुत सारे यूट्यूबर जो और मूवी रिव्यूअर्स जो बड़े-बड़े मुंह फैला के बताएंगे कि कितना ज़्यादा उनको प्रतीक्षा है इस भयंकर फिल्म की, लेकिन सच ये है कि पीपल don't give. मुझे ये पूछना है कि भाई वाई, आखिर क्यों? और सिर्फ फरहान अख्तर से या एक्सेल मूवीज से या mirzapur के निर्माताओं से नहीं है बात, ये पूरी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से सवाल है कि आखिर क्यों कर रहे हो भाई, कब्र की तरफ क्यों बढ़ते चले जा रहे हो? आगे एक गहरा कुआं है, उसमें क्यों डूबना चाहते हो सब लोग? कोविड के बाद जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की जो बुरी हालत हुई है वो किसी से छिपी नहीं है। एक आध फिल्में एक आध साल में चल जाती हैं और उसके बाद फिर वही ढाक के तीन पात, कोई फिल्म अच्छा कमाल नहीं दिखा पाती है। पिछले साल जवान चल गई थी, इस साल स्त्री टू चल गई। पूरे पूरे साल में एक आध दो फिल्में अगर पहुंच रही वहाँ पर तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। हर शुक्रवार फिल्में तो रिलीज़ ही हो रही हैं, री रिलीज़ भी होती जा रही हैं, लेकिन री रिलीज़ वाली ज़्यादा कमाई ले रही हैं जो फ्रेश रिलीज़ हो रही हैं उनके मुकाबले। तो इसकी दो वजहें हैं। सबसे पहली वजह तो ये है जिसका हिंदी फिल्म इंडस्ट्री वाले कुछ नहीं कर सकते, उसमें पता नहीं कोई कुछ कर भी सकता है या नहीं, गवर्नमेंट वगैरह कुछ कर सकती है नहीं, वो है लोगों के पास पैसा नहीं है। गरीबी से जूझ रहा है भारत, लोगों के पास वाकई पैसा नहीं है खर्चा करने के लिए। तो इतनी महंगाई के दौर में, इतनी बेकारी के दौर में पिक्चर देखने पे इतना सारा पैसा कौन खर्च करेगा? ये हालांकि एक चीज़ हो सकती है कि दूसरी तरफ बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारा पैसा भी आया है और बहुत सारे लोग अमीर भी हुए हैं, तो वो क्यों पैसा नहीं खर्च कर रहे हैं? तो भाई लोग वो पैसे खर्च करते हैं तो कोल्ड प्ले और दिलजीत दोसांझ के कॉन्सर्ट पर। अब वो लोग थिएटर देखने जाते हैं, स्टैंड अप कॉमेडी शोज देखने जाते हैं, वो एलीट तबका है, वो भी फिल्मों पर नहीं देखने जाता क्योंकि मालूम है कि ये ओटीटी पर आ जाएगी। और इसी कारण से वो दूसरा कारण भी निकलता है जिसकी वजह से लोग ओटीटी पे आने का इंतज़ार कर रहे हैं और सिनेमा देखने जाने का उनका मन नहीं करता, क्योंकि फिल्में बहुत ज़्यादा रद्दी बन रही हैं। लोगों के पास इमेजिनेशन की भारी कमी हो गई है, जिसकी वजह से लोग पुरानी फिल्मों को के प्लॉट्स को उठाकर नया बना के बेचे दे रहे हैं। या एक सीरीज़ ऐसी जो mirzapur जैसी सीरीज़ जिसके दो सीज़न तो ठीक ठाक चले, लेकिन तीसरे में कुछ खास मज़ा नहीं आया लोगों को, कुछ उसमें देखने को नहीं मिला और उसको लेके बहुत डिसअपॉइंटेड थे लोग। उसमें भी मुन्ना भैया का एक्सटेंडेड वर्जन भी आ गया, पता नहीं उसको किस हिसाब से बची खुची जो इज्जत थी उसमें डूब गई। और अब उसको लेके फिल्म बनाना चाहते हैं जो 2026 में आ सकती है। अब आप अंदाज़ा लगा के देखिए कि लोगों का एक्साइटमेंट वैसे ही नहीं है mirzapur को लेके बहुत ज़्यादा, और 2026 तक क्या खाक रह जाएगा।
और ऐसी बहुत सारी फिल्में बन रही हैं जिनके ट्रेलर्स आ रहे हैं, जिनको लेके लोग भर भर के गालियाँ देते हैं नीचे कि भाई साहब क्या बना रहे हो, क्यों बना रहे हो ऐसे। एक और मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्म आने वाली है जिसके बारे में भी लोगों का ऐसा ही सोचना था, लेकिन उसके बाद भी इन लोगों का कॉन्फिडेंस ज़रा सा भी डामाडोल नहीं हो रहा। ऐसा नहीं कि इनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है और इनके पैसे जब वेस्ट होते हैं, फिल्म कमाई नहीं करती है तो इनका दिल नहीं टूटता, इनका नुकसान नहीं होता। बहुत नुकसान होता है, जिसका पैसा जाता है उससे पूछो। हमारी तुम्हारी जेब से अगर दस रुपये गिर जाते हैं तो कितना अफसोस होता है, जिसके 200, 300, 400 करोड़ डूब जाएंगे उसे बुरा नहीं लगेगा। तो ये सोचना ठीक नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि फिर पैसा वापस कैसे आए, फिल्में कमाई कैसे करें, इसकी दिशा में सोच क्यों नहीं रहे हैं। लेडी किलर नाम की मूवी की आजकल बहुत चर्चा है और कहा जा रहा है कि ये हिंदी सिनेमा की ऐतिहासिक फिल्म है क्योंकि इसमें उनचास करोड़ रुपए लगे थे और इसने मात्र अड़तीस हज़ार रुपए कमाए हैं। भयंकर डिजास्टर साबित हुई है अर्जुन कपूर और भूमि पेडनेकर की ये फिल्म। इसको किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म ने खरीदने की और अपने यहाँ रिलीज़ करने की हिम्मत नहीं जुटाई, इसलिए टी सीरीज़ ने इसको अपने यूट्यूब चैनल पर ही रिलीज़ कर दिया और वहाँ पर भी लोग इसको देखने के लिए नहीं आते हैं। व्यूज़ तो इसके बढ़ रहे हैं, दो मिलियन से ऊपर हो गए थे जब मैंने देखे, लेकिन उसको ट्रोल करने के लिए, उस पर कमेंट करने के लिए आ रहे हैं। बड़े मज़ेदार कमेंट्स हैं, फिल्म से ज़्यादा मज़ेदार तो इसके कमेंट मिल जाएंगे भाई साहब। और फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग तो बहुत ज़्यादा कल्पनाशील होते हैं, बिजनेस की भी उनको बहुत अच्छी जानकारी होती है। उसके बावजूद ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कॉरपोरेट के हाथ में सबको थमा दिया है। अब वहाँ पर कहानियाँ सुनते हैं जो मैनेजर बिठाए गए हैं, एमबीए करके आए हुए लोग, उनके अंदर बस सैलरी जस्टिफाई करने के लिए कहानी सुनना है उनको किसी तरह से और उसके बाद आगे बढ़ जाना है। उनको ना कैरेक्टर्स पकड़ने हैं, ना स्टोरी पकड़नी है, ना उससे उनका कुछ इमोशनल अटैचमेंट है। एक लापता लेडीज चल गई या एक स्त्री टू चल गई, तो अब इसी तरह की फिल्मों की सीरीज़ की बाढ़ ले आओ। अब सिर्फ सबको हॉरर कॉमेडी चाहिए, सबको गांव वाली कहानियाँ चाहिए। अगर उस जॉनर में कहानियाँ चाहिए तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छी बात है कि एक जॉनर चल रहा है, लोग उस मूड में हैं तो उस जॉनर की और कहानियाँ ले आइए। लेकिन एक माइलस्टोन किसी ने सेट कर दिया तो उस बार को थोड़ा ऊपर लेके जाओ भाई, उसका कचरा तो मत कर दो, कूड़ा तो मत लेके आ जाओ। इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा इमेजिनेशन की और प्रयोग की कमी से जूझ रहा है हिंदी सिनेमा, जिसको लेके इसकी इतनी बुरी हालत बनी हुई है। और बार बार पूछते भाई क्यों, आखिर क्यों बना रहे हो ऐसी फिल्में जिनका लोगों को इंतज़ार नहीं है। अब पता नहीं कितने लोग mirzapur फिल्म को देखने के लिए एक्साइटेड हैं, आप हैं कि नहीं बताइएगा हमको नीचे कमेंट करके। मैं तो अपने बारे में बता ही चुका हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।